येलो गाईस, आज fitness फाटरीश चैनल पे और एक बार आपका सोगत है, तो गाईस आप लोगों ने comment किया था कि पेट कैसे कम करे, तो आज आप लोगों को सर बताएंगे कि पेट कैसे कम करे कोई पेट कम नहीं होगा आज, आज वीडियो बनेगी नहीं सब इनको चलाने आते हैं तुम क्या बोल बेगो दोस्तों हमें फॉलो करिये आज इंस्टाग्राम का सर्वर डाउन कराइए नीचे लिंक दिया है सर्वर पुरा डाउन हो जाना चाहिए एक दब बटन आज तोड़ी दो आज फॉलो करिये और रोडिकेशन बेल और दोस्तों यही ने फिलिए ठीक है आप हरमीद मम्रा को अगर फॉलो नहीं करते हैं मौन्टू मुर्या फिटनेस को फॉलो नहीं करते लेकिन फिटनेस फाइटर ओफिशल जो है वो ना मेरा चैनल है ना मौन्टू का चनल है यह आपका तो इसे आपका फर्जे के इसे फॉलो करिये और अपने फॉलो और जो है और इसे बड़ा बनाएं दोस्तों यह आपका चैनल है तो दोस्तों चलते हैं आज की टॉपिक के ऊपर चार सिंपल स्टेप्स के आपके पेट की चरवी को गलाने के लिए दोस्तों जो लोग टाइम पास कर रहे हैं वही वीडियो मत देखिए जो लोग सीरे से आपने उपर वह यह वीडियो देखिए सब्सक्राइब करिए लाइक करिए और आपको माली में क्या करना है नोटिफिकेशन विल को दबाना है आपको पीट की चेर भी कम करनी है तो सबसे पहला स्टेप वह है कै क्योंकि अगर आप दिन में उन्टा इंटू 30 ये कैल्कुलेशन है मतलब 27 कैलरी अगर आप खा रहे हो तो उसे कम करके बॉड़ीवेट इंटू 20 करना है जो 1800 कैलरी आपको 900 कैलरीयों का आपको भुकतान करना है तो 900 कैलरी आपको कम करनी है अब दोस्तों आप खा लेते हो आप पूरा दिन बेटर रहे तो अगर आप कुछ activity नहीं करोगे तो उन तो आपको निकले गई कि आपकी personality का लगी कि आप खुछ सोची आप खुद आपके दिमाग में सोची कि आपका double chin आ रहा है कई भार जा रहे है तो आपको awkward feel हो रहा है कि लोग देख रहे है कि मोटा आदमी आ गया हसेंगे आपके तो अगर आप चाहते हो ना होए तो आप calorie deficit करिये जो बहुत जरूरी है सबसे पहले चीच पेशली आप junk food दोस्तों आप junk food को avoid करिया वाड़ा पाओ खा रहे हो समोसा का रहे हो पीजा पार्टी कर रहे हो आफते में एक बार मैं भी मानता हू कि मैं खुझ बोले है कि एक हफ्ते में एक बात आप उसका सेवन कर सकते हो नो प्रम्लम अगर आप छे दिन आप से सिंसियर हो तो बट उसके बाद क्या अगर आप रोज खा रहे हो और बैठे रहते हो पूरा बुरा दिन तो आपके टो निकले गा ही तो तो निकले गा तो भी आपकी खराब हो जाएगी लोग आपको देखके हसेंगे बोलेंगे मोटा आद्मिया अगर सबसे इफेक्ट पड़ेगा आपके हाट के ओपर आपको हाट की इस्यूद हो सकती है आपने देखा रहेगा कि जो लोग हाई ओबीज रहते हैं वो ज्यादा साल नहीं जीते अगर आप अच्छा अर्न कर रहे हो तो क्या उटस पैसे का महतुव है वोलाइफ का महतुव है नहीं आपको अपके हाट को भी मजबूत रखना है एक्साइस करते रहेना है और स्पेशली कैलरी देफिसिट में जाना है यह आप नेगेटिव में चल रहे हो आपने कैलरी डेफिसिट किया बरबर आया अपने कैलरी कट किया आपने एक्ससाइस चलू किया पॉजिटिव में आया आपको समझ में आ रहा मैं क्या बोल रहा हूँ आप पॉजिटिव में चले गए अपने कैलरी कम कर दिया तो रिज बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है प्यूंक्य उसमें आपका जो है क्यालरी बफेर बहुत जल्दी होता और यहां पर अगर वोटे हो तो आपका जो है हाट उतना कमझोर करेगा मैं आपको काडियो के एक्सेस बता देता हूं जॉगिंग वाकिंग ब्रिस्क वाकिंग जंपिंग स्किपिंग स्विमिंग सीडियां चड़ना डांस आप कुछ भी करिये वह आप वह चीजों के लिए पौना घंटा तो आप निकालिये ताके आप पे जो है रिजल्ट जल्द से जल्द आएं दोस्तों जो है स्टेप नंबर 3 है वह प्रॉपर स्लीप देखिए पता है क्या होता है अगर आप पूरी तरह से अगर आप सोगे नहीं तो क्या होगा आपकी बॉडी के सिस्टम उस तरह से आपके काम नहीं करेंगे जैसा आप कुछ ही है आप अपन वह हार्मोंस बनाती है आपकी बॉडी रिकवर करती है अगर आप कम सोगे तो क्या होगा आपकी बॉडी रिकवर नहीं करेंगी सोने का समय है रात को ग्यारा या साड़े दस से लेके सुबह 6-6 बज़े तक जो सबसे साही टाइम है सोने का जो बहुत जरूरी है तो आप य क्या होता है दोस्तों अगर अगर अप अरली मॉनिंग उठते अगर आप गरम पानी और लेमन का अगर आप सेवन करोगे तो क्या आपकी बॉडी के सिस्टम जो है रन करने चालो हो जाएंगे बॉडी में अगर आप गरम पानी दोगे तो आपका मैटबॉली के बूस्ट हो बोडी में फैट बन प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो जाता है उसके बाद में अगर आप काडियो करेंगे तो क्या होगा अफ्कोर्स फैट बन फास्ट होगा तो यह बहुत इंपोर्टेंट पॉइंट है कि अरली मॉर्निंग काडियो आपको करना है आप लाइम वॉटर यॉटर व्वाटर एंड लाइम प्लस काडियो और उसका में परफंज यह है कि आपकी बोडी सुबह सुबह कैटबॉलिक मोड़ में रहती है केटबॉलिक मोड यह होता है कि बोड़ी वो टैम पे फैट बन करती है अपने राथ से कुछ खाया नहीं रहता है तो वो टैम पे आपको घूख ज्यादा लगती है बोड़ी फैट बन वो टैम और जल्दी करेगी तो यह था हमारा चौतर स्थेप पांच्फर स्थेप जो बह करना है कि जहां पर शुगर के लेवल अगर बढ़ जाएगा आपकी बोड़ी में तो क्या होगा आपको इंसिलिन की तकलिफ होगी मतलब पर आइबी इस बढ़ेगा आपकी बढ़ेगी आपकी बोड़ी का फैट परसेंटेज ड्रॉप नहींगा क्योंकि आपकी बोड़ी क पर शुगर के लेवल अपको ड्रॉप करना है और जैसा मैं बोला कि आपको फाइबर का लेवल बढ़ाना है आप ग्रीन वेजिटेबल का है आपको भी वेजिटेबल का इवलाट बना के खाईए तो वह ज्यादा अच्छा है जैसा मैंने उसके बारे में आपको बता दिया है कि इसना इंटी ऑक्सिडेंट है तो दोस्तों जैसा आप में शुगर का सेवन अगर बंग कर दिया तो डेफिनेटली आपका जो है कैलरी का सब्सक्राइब की बॉड़ी आपकी बॉड़ी जो है कैलरी डेफिसित में चले जाएगी और अपने फॉक फाइबर एंड किया तो तो वह जो है डिटॉक्स करके आपकी बॉड़ी का डाइजर्स सिस्टम स्मूथ कर देता है कि आप कोई भी कोई भी चीज खाओगे हैल्दी फूड खाओगे तो पचेगा तो कुल मिला कि मैं यही बोलना चाहता हूं कि आप यह पांच स्टेप का ध्यान रखिएगा और इ खाल एक माना करने के बाद नंगे स्टापर है कमेंट करेंगे इंच्टा पे कमेंड करिे यह य्शक क्रमान करिए क्योंकि का मैं पॉजितिव कमेंड्स बबॉट जरूरी है पॉजिटिव कमेंट करेंगा क्योंकि मुझे पता है कि रिजल्ट आएंगे आप इसे फॉलो करेंगे तो तो दोस्तों कुल मिलाके मैं इतना ही कहना चाहूंगा आपको लाइट करें सब्सक्राइब करें शेयर करना और इंस्टाग्राम के लिए तो मैं आपको इस्पेशली बोला हुए और दोस्तों एक जरूरी बात क्या प्तिक न लोटीफिकैशन डिख गठते बारे जिन नहीं दबाया है वह फलिज नोटिफिकेशन बिल को दबाये ताकर आपको अचछे योच्छे वीडियो न की तरफ पौँचे इंस्टाग्राम के बारे मैं वने मैं बताया प्रुचर टुछ जया है, युर टूराइश नहीं हुआओा सक्टानी है, एग जाल ट्सक्राइशल कर्णामी करता है, युछ विर्वार के भादनी है, युछ विर दो जहें हैं.